कि वल्कम टु केस्ट अकैडमी परेजेंटेश में बात करें देटस ओफ ओफ मॉबाइल एजेंट वह हम बात कर रहें मॉबाइल एजेंट तो मॉबाइल एजेंट है क्या यह एक प्रोग्राम है जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांस्फर हो सकता है that can migrate from one host to another host at times and places of their own choosing जहां यह जाने चाहिए उदर जा सकता है ठीक है एक host से दूसरी host तक अपनी मर्जी की साथ से कोई system नहीं बोलेगा इसको कि इदर जाने इदर जाने यह जाने जाते हैं वहां जाएगा इसका बाप कोई नहीं यह खुद ही अपने आपने बाप है ठीक है कहने का मतलब यह है ठीक है इसके बाद the state of running program अगर यह एक host से दूसरे host में जा रहा है मालोग 5 इसके lines of code है यह दो line of code cross कर गया तीसरा है code कर रहा था लेकिन अब यह उसमें जा रहे है तो यह क्या करेगा उस code को store कर लेगा एंड बाट में उदर जाकर restore करेगा वापिस 3 से continue करेगा अपने आपको ठीक है वही चीज़ इसमें लिखे दर state of running program में save and transported to the new host new host में save करके send कर दिया कि दो नमबर तो पूच चुका है एंड वहां से वह continue करता है जहां से उसमें छोड़ा है ठीक है advantage यह होई कि improvement होगी latency में bandwidth में and vulnerability reduce होगी थी इसके लाब एक question generally जो पूछा जाता है इसमें mobile agent में वह यह कि mobile agent system system में and process system इनमें difference कि mobile agent system and process migration system process migration system इसमें difference कि है देखो मैंने पहली बोला कि mobile agent system अपने आप से decide करता जाना कितर है वाया jump and go statement jump and go statement उस statement का use करके अपने आप जहां जाना चाहता है वहां जाते जब कि process management system में क्या होता है यह decide नहीं करता इसको decide करने वाला system होता है कि किदर जाना है ठीक है process management system में system decide करता है कि हमारा program program जो है किदर जाएगा कि हमारा program किदर जाएगा यह हमारा system process management system में I hope सबके बाल समझाई होगी सबकी एक एक चीज़ क्लियर होगी अगर अब भी कैसे को कुछ समझने आता है comment section में message कर सकता है इसके नहीं मैं कुछ चीज़े आज शेयर करते हैं तुमारे साथ पहला की academy की t-shirt launch करती है एप्रोक्स मेरे खियाल से 300 तक की है ठीक है कोशिश करेंगे इसको cut off करके 200 कर ले ठीक है then notes जितनी जल्दी लोग के उतर अच्छा पाइद है क्योंके लास्ट आप ये वीडियोस नहीं देख पाऊगे ठीक है and description जरूर देखा करो हर वीडियो का किसी में तुम्हें उस description में advantage, disadvantage, बढ़ा कुछ मिल जाएगा अगर तुम description देखते हैं ठीक है so I hope सबके बाद समझा ही होगी, सबके हर्चीज क्लियर होगी so that's all for this presentation, ये थी आपकी last video of mobile computing बहुत से बच्चों का तो ये last exam में आता होगा इस ब्यक्त, so उने के लिए all the best exam के लिए all the best, so that's all for this presentation, that's all for this playlist so all the best to all of you, thank you कुछ कर्वाद ईपके लिए एक लिए इसागी